हलो असलाम लेकुम और वेलकम बैक टू मैं चैनल अन टूदेज मेनी विट शूभी मिनाज तो मैं हूं शूभी और आज फिर से मैं एक वैलेंटाइन डे स्पेशल केक ही बनाने जा रही हूं चॉकलेट फ्लेवर का तो यह बेंटो केक है इसलिए मैंने आधे कप से थोड़ा है और 5 इंच का बोड़ हो गयें और बोड़ पर इसलिए बना रही हूं कि मेरा जो केक है बिंटो होने के बावजूद यह थोड़न हो गo गया था तो मेरे बिंटो वाक्स मेह नहीं आ रहा था इसे इस्वेसय मैंने बोड़ पर ही बना लिया दो केक में एक साथ ही बना रह और वो लगाया गनाश उसी ओपर चौको चिप लगाया है एक लेयर पर तो मैंने यह सब चीज डाली है और सेकेंड लेयर पर मैंने स्ट्रॉबरी का क्रेश भी डाला है तो कुछ क्लायंट जो मेरे अपने होते हैं जिनके साथ मैं उनके मतलब थोड़ा सा एक्सपरिमेंट कर सती हूं तो मैं कर लेती हूं तो स्ट्रॉबरी चॉकलेट वाला केक उनको खिलाया था उनने बहुत पसंदाया तो फिर सेम वैसे ही मुझे और दिया है यह वैसे ही उसी टेस्क का केक बना करके दीजिए तो सिकेंड लेयर में मैंने चॉकलेट के साथ स्ट्रॉबरी भी डाल दिया था और डेकोरेशन बहुत ही ज्यादा प्यारी है और बहुत सिंपल सी है क्योंकि बेंटे केक में तो आप ज्यादा कुछ डेकोरेट कर नहीं सकते हैं तो पूरी देखने के लिए आप में वीडियो को उर्न तक जरूरा देखना होगा तो पूरी वीडियो को बिना, Skip के वए देखी घायर में ऑर मेरी वीडियो को वॉच कर लिया कि ए इस तरह से आप केक को बनाइएगा तो फिर rempl क्रीम कर ली थी और उसके बाद इसकी फाइनल फ्रोस्टिंग भी मैंने इसी क्रीम से की थी मुझे तो बेंटो केक की ही आइसिंग और लेरिंग में ज्यादा टाइम लग जाता है और मुश्किल भी लगती है मतलब महनत ज्यादा लगती है हाँ डेकॉरेशन इसमें कुछ खास नहीं होती है तो फटाफट हो जाता है लेकिन यह जो आइसिंग यह लेरिंग और करम कोटिंग में थोड़ा सा मतलब महनत लगता है क्योंकि यह बहुत साथ हिलता है स्लिप करता है चोटा होने की वज़ए से और बड़े वाले केक में यहाँ पर बहुत कम टाइम लगता है मतलब लेरिंग में और आइसिंग करने में टाइम नहीं लगता जल्दी हो जाता है फिर उसके डेकॉरेशन जैसी होती हुस हिसाब से उसमें टाइम लगता है तो यह मेरी जो है प्रोस्टिंग इसकी हो गई है मतलब फाइनल आइसिंग हो गई है जहां पर थोड़ी बहुत क्रीम कम लग रही थी मैंने लगा कि अच्छे से कर दिया था अब इसके ऊपर मुझे जो है चौकलेट गनाश बोर करना है तो मैंने एक तरफ से चौकलेट गनाश बोर किया है और थोड़ा सा इस पेस छोड़ दिया है और बाफी जगह पर मैंने गनाश बोर करके थोड़ा ड्रिप भीं साइड में गिराया है है अब पाइपेंग में मैंने फ broadlyक्स नंबर वाला नोजल लगाया है और रेड़ क्रीम में पास थी बस उस से ड्रोप करके सिंगल सिंगल फ्लावर बना दिया है ठोड़ा ही से स्पेस था तो छड़ छड़ फ्लावर बना दिया है अभ यह मेरे पास red color का heart वाला sprinkle था तो वह भी लगा दिया है उपर में कुछ pink color का sprinkle भी डाल दिया था valentine day का cake है तो यही सब color रगाएंगे इसके उपर और side में भी लगा दिया है तो बहुत cute लग रहा था ये cake और मैंने last में इसका price भी लिख दिया है तो उपर जितना flower बनाया तो उसके भी इस center में एक sprinkle डाल दिया और नीचे base पर मैंने वह जो वर्मी सिली वाला sprinkle होता वह लगा दिया और सबसे आखिर में मैं जो हमेशा करती हूँ स्प्रे करती हूँ golden यह कोई भी लस्टर डस्ट का तो इस पर golden लस्टर डस्ट स्प्रे किया था जिसे प्यारी सी shine cake के उपर आ जाए तो यह वारी decoration मुझे मेरी बहुत प्यारी लगी आप लोगो कैसी लगी comment में जरूर अब ही मैं बहुत सारी वेलेंटाइन डे स्पेशल केक की डेकुरेशन आपके साथ शेयर करूंगी तो मेरी वीडियो को देखते रहेगा चैनल फबने रहेगा तो चलिए कल फिर मिलेंगे हम किसी तरह की प्यारी सी वीडियो के साथ नए आइडिया के साथ तब तक खूब क बनाई है अच्छी डिजाइन ट्राइ कीजिए इतना ट्राइ कीजिए को अतना अच्छा रहेगा अपना पूरा प्रा ख्याल रखिए द्वा में याद रखिए अला फैस एंड थैंक्स वर वाचिंग